तो आईए अब हम protons और neutrons कैसे discover हुए थे उसके बारे में देखते हैं तो टैल्टेन की थेयरी से हमें ये पता था कि atom एक neutral species है और अगर atom में negatively charged electrons है उसका मतलब कुछ ना कुछ positively charged particles भी होने चाहिए और यही बेसस्ता protons की discovery का protons की discovery भी हमने cathode rate tube experiment के setup से ही करी थी लेकिन उस setup में हमने थोड़ा सा modifications करे थे वो modifications क्या है यहाँ पे हमारी जो cathode rate tube थी उसको हमने evacuated नहीं रखा जबकि उसको हमने किसी ना किसी gas से fill करा दूसरा यहाँ पे hole हमारा cathode plate पे था और यहाँ पे zinc sulfide screen हमने cathode के पीछे रखी थी instead of anode के पीछे तो जब इस cathode rate tube को हमने battery से connect करा तो obviously हमें कुछ observations मिले तो यह observations क्या-क्या है सबसे पहले हमने यह देखा कि हमें chamber के अंदर यहाँ पे glow देखने को मिला जो यह indicate करता है कि हमारे पास एक charged particle है दूसरा यहाँ पे calculations के पाद जो हमारा charge और mass का ratio आया था वो हमारी nature of gas पे depend कर रहा है तीसरा अगर यहाँ पे जो ray हमें मिल रही है जिसको हम anode ray बोलते है यह anode ray को अगर मैं electric field के presence में लेके आता हूँ तो अब यह negative plate की तरफ deflect कर रही है जो कि यह indicate करता है कि जो हमारी anode ray है वो positively charged particle से बनी है चौथा जो हमारा mass of particle है यह हमारा nature of gas पे depend करता है तो हमारे पास जो सबसे lightest positive ion था hydrogen ion उसी को हमने एक proton के बराबर मान लिया तो अब हम यह देखते है कि neutron की discovery कैसे हुई तो जब हमने एक radioactive element में से alpha particles alpha particles मतलब helium 2 plus के particles तो जब हमने एक radioactive element में से alpha particles को beryllium sheet के उपर bombard किया तो हमें एक electrically neutral radiation मिला तो यह radiation जिन particles क्यों consist करता था उसको हमने neutron बोला और यह neutrons neutral particle होते हैं तो neutron की discovery के लिए जो यह experiment था यह जेम्स चैडविक ने करा था तो आएए अब हम summarize कर लेते हैं कि जो हमारे subatomic particles है उनकी properties क्या क्या है electron, electron का absolute charge क्या होता है और उसका mass क्या होता है और इस absolute charge को अगर हम relative scale पे देखे तो उसको हम minus 1 का charge देते है सिमिलरली proton का जो charge है वो electron के opposite होगा और उसका mass 1.67 into 10 की power minus 27 kg है सिमिलरली जो neutron है neutron तो neutral particle है तो उसका charge 0 है लेकिन उसका mass approximately proton के equal है कि अजसे है क्या है कि उसको इस जसका और ईसका डाम का कि तो जसका कि आ, मैजसे दाखे लग्ड़othें सीद lucrant 받ंशाय का आ, पाल के अ उसका, और, दोस्त liken कि वोंकोषन Тем1T